हमारे साथ साइंस जर्नी सर आ चुके हैं। जय भीम सर, कैसे हैं आप?
जी, जय भीम।
हेलो।
आप सभी को नमस्कार मेरे तरफ से।
पिछले इसी महीने के लास्ट में ग्यारह तारीख की एक न्यूज़ है जो कि ramsetu को लेकर, तो इस पे बहुत सारा विवाद भी रहता है, अंधविश्वास है उसे विश्वास में बदला जा रहा है सोशल मीडिया के द्वारा, धर्म ग्रंथों के द्वारा, और तो और हमारी सरकारें और फिल्म इंडस्ट्रीज भी उसी में लगी हुई हैं।
हम्म, हम्म। ओके।
क्या कहेंगे आप इस पे और उसके बारे में हम लोगों को बताएं जरा।
देखें, अक्सर हाँ जब भी सामाजिक जो मुद्दे होते हैं उनको सॉल्व करने की क्षमता जब समाज में नहीं होती है, जो लोग भी लीड कर रहे होते हैं समाज को और उनमें जब ये क्षमताएं नहीं होती हैं, जब वो ये चाहते हैं कि जो समस्या है उसका समाधान न किया जाए, और दरअसल वो समस्या उनके लिए नहीं होती है, क्योंकि आज तक इतिहास पूरा हमने देखा है कि जो समस्याएं होती हैं वो आम जनमानस की होती हैं और जो सत्ता पे होता है वो सारी उसको सुख सुविधा मिल रही होती है, या जो ठेकेदार होता है उसको भी सारी सुविधाएं मुहैया हो चुकी होती हैं। जो आम जनमानस है उसी से खींचकर उसको मुहैया होती है, तो उसको कोई दिक्कत नहीं होती है। वो कभी भी उसके अंदर ऐसी इच्छा आ जाए कि हाँ आम जनमानस जो है उनकी भी लाइफ स्टाइल चेंज होनी चाहिए, उन पे भी कुछ परिवर्तन होना चाहिए, उन्हें क्या दुख है, उनमें क्या भेदभाव है, या इस तरह के जो मुद्दे हैं उसका भी निवारण होना चाहिए, इस तरह की चीज़ें वो नहीं करता। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब कभी कोई व्यक्ति जो है जिसके मन में ऐसी भावना होती है कि हम इन चीज़ों को दूर कर देंगे, आप लोग हमें सपोर्ट कीजिए, हम ये सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर देंगे, पर जब वो वहाँ पे पहुँचता है तो उसे भी आदत लग जाती है रईसी की, अय्यासी की, और अपने अगल-बगल का परिवेश जो पहले से ही वैसे ही लोग वहाँ पे होते हैं, तो वो फिर सोचता है कि क्या हम सुधार करें, सुधार क्या करें, यहाँ पे तो ठीक ही है, हमको तो मिल रहा है ना, और हमारे जो जान पहचान के दो चार पाँच दस बीस पचास सौ हजार लोग हैं उनको भी कुछ मिल ही जा रहा है, तो ज़रूरत क्या है ज़्यादा चेंज करने की। तो ये जो सोच होती है इस कारण से आज तक कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ है। अब जब नहीं परिवर्तन होता है तो एक बात ये आती है कि ये लोग जो हैं ये फिर से वो मुद्दा तो उठाएंगे कि भई हमारी ये प्रॉब्लम है और आप तो कह के गए थे कि आप प्रॉब्लम दूर कर दें, लेकिन हमारा तो प्रॉब्लम नहीं दूर हो रहा है।
जी।
तो लोग इन मुद्दों को उठा ना दें, इसके लिए ज़रूरी है कि उनको कोई दूसरा मुद्दा दे दिया जाए। इसके लिए सबसे अच्छा क्या होता है कि आप इनको जिस चीज़ में वो इंटरेस्टेड हों वो चीज़ उनको पकड़ा दीजिए। अब पूरे दुनिया में एक सबसे सस्ता खेल जो है वो है धर्म का खेल। पूरी दुनिया जो है लगभग धर्म में, चाहे वो इस्लाम हो, ईसाइयत हो या ब्राह्मणिकल सिस्टम हो या छोटे-मोटे पंथ हो, कल्ट हो, सबने कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ धर्म, रिलीजन, मजहब के नाम पे खड़ा कर ही रखा है। तो जब सब लोग उससे बधे हैं तो वही चीज उठा के उनको दे दो, वो उसी में मस्त हैं, वो उसी में मस्त हो जाएंगे। अब जरा सोचिए इस बात को कि धर्म ऐसा एक खिलौना है, एक ऐसा अभी एक रियल घटना है कल परसों की, कि एक महिला एक शादी में गई थी और शादी में गई तो वो चूंकि लोगों ने ऐसा बता रखा है कि वो महिला की जो जाति है वो नीची जाति है, ऐसा आज तक लोगों ने उसको बता रखा था।
हम्म। हम्म।
अब वो महिला जो है वहाँ पे एक नल था उससे पानी पी ली, तो पानी पी ली तो जिसका नल था उन लोगों का दावा था कि वो लोग जाति में ऊँचे हैं और ये महिला जो पानी पी ली है वहाँ से वो नीची जाति की है। तो उनका जो नल है, उनका जो पूरा टंकी है वो क्या हो गया है अब गंदा हो गया, अशुद्ध हो गया है, इसका शुद्धिकरण करना पड़ेगा। तो इंसान के पानी पीने से वो पूरा अशुद्ध हो गया।
हम्म।
अब उन्होंने क्या किया, उसको शुद्ध करने के लिए एक निंजा तकनीक अपनाई। एक जो जानवर होता है उसका मूत्र लेकर आते हैं और उस मूत्र से टंकी सफाई होती है। मतलब इंसान का पिया हुआ पानी अशुद्ध हो जाता है और उसको शुद्ध करने के लिए जानवर की जो मूत्र है, मूत है, वो ज़्यादा इनको पवित्र लग रही है। और ये जाति के इतने ज़्यादा ऊँचे व्यक्ति लोग हैं कि जानवर की मूत ज़्यादा अच्छी है इंसान से, तब टंकी सफाई हुई। तो ये यहाँ पे आप देखें कि ये धर्म का इतना फंसा हुआ है लोगों के जेहन के अंदर कि लोग इसमें चाहें अनचाहें या दूसरों के द्वारा थोप दिए जाते हैं। अच्छा, ये तो जब जरा सोच लीजिए इंसान के पानी पीने से जूठी हुई चीज और जो मूत्र है या गोबर है गाय का वो ज्यादा पवित्र मानी जा रही है। तो अशुद्ध कौन हुआ?
जी।
जो अपने को ऊँची मान रहा है वो अशुद्ध हुआ ना। वो तो जानवर के मूत तक पी रहा है ये सोच के कि हम भाई शुद्ध हैं और ऊँचा है।
बिल्कुल।
असल अशुद्ध तो वो हुआ, बस उसको भ्रम इस बात का है कि वो ऊँचा है। तो ये कितना आसान है धर्म के नाम पर कि जानवर की मूत्र भी, उसकी टट्टी भी खिला पिला देना, ये बहुत आसान काम है।
जी।
तो उसी तरह से ये जो मुद्दा है ना ramsetu का, या इस तरह की और भी जो चीजें हैं कि द्वारका मिल गई, राम जी मिल गए, तो हनुमान जी के रहने का स्थान मिल गया, तो वाल्मीकि जी का आश्रम मिल गया, तो उनका ये मिल गया, ये सारी जो फर्जी बातें हैं इनका कोई भी औचित्य नहीं है, कोई भी एविडेंस नहीं है, एक सिंगल एविडेंस नहीं है। ये एक खबरें बनाई जाती हैं। ये खबरें जो हैं पहले कागज पे गपोड़ी जाती थी, अब जो है सोशल मीडिया पे बनाई जाती है, कागज पे बनाई जाती है और बना के बस फैलाई जाती है। अब किसी ने कह दिया कि भाई कुछ पत्थर मिल गया और कोई ब्रिज मिल गया और इसीलिए अब ये ramsetu है। तो भाई एविडेंस जो होता है, एविडेंस को जब भी हम चर्चा करते हैं किसी चीज की कि कैसे साबित होगा कि ये चीज जो आप दावा कर रहे हो उसी का है। मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति ने दावा कर दिया कि ये जमीन मेरी है, तो जमीन का जब दावा करेगा तो वो सबूत भी देगा ना कि भाई ये जमीन जो है हमारे दादा की थी, परदादा की थी, उनका कुछ बही लिख लिखा खाता है और वो चीज कहीं वहाँ पे भी एंट्री है, दर्ज है, कहीं ना कहीं कुछ तो सबूत दिखाएगा। ये चीज होती है। तो यहाँ पे भी जो दावा किया जा रहा है ramsetu का, वहाँ पे भी ये चीज उनको दिखानी पड़ेगी कि भैया कैसे पता चल रहा है कि राम का ही सेतु है, ये भी तो बताना पड़ेगा।
जी।
अगर ये नहीं बता पा रहे हैं कि राम का सेतु है, तब तो इसका मतलब कि ये सिर्फ और सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है। अब Balmiki Ramayan जो है, उसका मैं आपको शेयर करने की कोशिश करता हूँ पीडीएफ, ताकि लोगों को पता चले कि जिसको ये बता रखे हैं कि लंका लंका बता रखे हैं ना ramsetu कि लंका के बीच में मिल गया है, तो वो पब्लिक को, हाँ ये ये चीज़ शेयर कर दीजिए।
जी। जी, जी, बिल्कुल।
ये साथियों Balmiki Ramayan जो है गीता प्रेस गोरखपुर का, उसका ठीक जो है ये पेज मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, वहीं से ये चीज़ उठाई गई है। ये आप लोग देख सकते हैं श्री Balmiki Ramayan. ये जो Balmiki Ramayan है इसकी जो भूमिका होती है, इस भूमिका में क्या होता है, पूरे जितने भी जो रिसर्च किए जाते हैं, जो धार्मिक लोग जो अपना उनका तमाम ग्रंथों को पढ़कर जो निष्कर्ष निकालते हैं, वो निष्कर्ष के आधार पर ये चीज़ें बताते हैं कि जो लोकेशन बताई जा रही है वो कहाँ की लोकेशन बताई जा रही है। तो ये जो Balmiki Ramayan है ये खुद लोकेशन जो बता रहा है उसको एक बार ध्यान से देखिए, लंका का।
जी।
पहले ये तो क्लियर हो जाए कि लंका के बीच को जो ये ramsetu बना रहे हैं वही है कि नहीं है, या कहीं और तो नहीं बताया जा रहा है। तो ये भौगोलिक विवरण इसमें दिया हुआ है, Balmiki Ramayan की ही जो भूमिका है उसी में ये चीज दिया हुआ है।
ओके।
इसमें कहीं भी ये बात नहीं लिखा है कि जो लंका का जो बताया जा रहा है वो श्रीलंका है, या आज का जो श्रीलंका है या जो सिलोन देश है उसके बारे में कहीं चर्चा ही नहीं है, बल्कि किसी दूसरे देश की चर्चा है।
जी।
दोस्तों ये सबसे एक महत्वपूर्ण पॉइंट है कि आज जो श्रीलंका के बीच में जो कोरल रिफ्स को दिखाकर ये प्रचारित किया जा रहा है कि यही ramsetu है रामायण का, और जब Balmiki Ramayan आप उठाकर देखते हैं तो आप पूरी तरह से उलट बात लिखी है। ये देखें ये क्या लिखता है भौगोलिक विवरण में। ये लिखता है रामायण के भूगोल पर भी बहुत अनुसंधान हुए हैं। कल्याण का रामायणांक और कनिंघम की एंसेंट डिक्शनरी, श्री देके ज्योग्राफिकल डिक्शनरी में इस पर बहुत अनुसंधान है। कई लोगों ने स्वतंत्र लेख भी लिखे हैं। लंदन के एशियाटिक सोसाइटी जर्नल में एक महत्वपूर्ण लेख छपा था। वेद धरातल पंडित गिरीश चंद्र में भी कुछ अच्छी सामग्री है। केवल लंका पर ही कई प्रबंध है। सर्वेश्वर के एक लेख में मालदीव को लंका सिद्ध किया है। ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे इस पूरे जहाँ पे भौगोलिक विवरण है कहीं पे भी आज का जो श्रीलंका है उसको लंका नहीं माना गया है।
जी।
उल्टे इसको क्या बताया जा रहा है, यहाँ पे मालदीव नाम आ गया, लेकिन आप देखें कहीं पे भी श्रीलंका नाम नहीं आया है। यहाँ पे पूरा मैं आप लोगों को दिखा दूंगा, कहीं पे श्रीलंका नाम नहीं आया है। इस लेख में मालदीव नाम आया है और मालदीव का भी मैं आप लोगों को अभी दिखाऊंगा कि उसका मैप कि वो कहाँ पे है। तो ये लिखते हैं कि लेख में मालदीव को लंका सिद्ध किया है। कुछ लोग इसे ध्वस्त मस्जिद या दुर्गे भी मानते हैं। ramsetu की जो चर्चा हुई है वो आज की श्रीलंका है, इसकी Balmiki Ramayan में कहीं चर्चा नहीं है। कुछ और भी रिसर्च हैं जो ये बताएंगे कि भारत में ही कल्पना की गई है कि लंका है, ठीक है ना, भारत में ही लंका की कल्पना की गई है।
जी।
आज का श्रीलंका जिसका 1972 से पहले सिलोन नाम था, उसका इससे कुछ भी लेना देना नहीं है। तो एक तो ये हो गया। अब ये जो दूसरा है उसको भी आप शेयर कर दीजिए। तो साथियों ये डिस्क्लेमर है, आप लोग जानते हैं कि यहाँ पे जो भी हम प्रेजेंटेशन, डिबेट या जो भी बातें होती हैं, इनका उद्देश्य साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना होता है। अब इसमें मैंने आप लोगों को यहाँ मालदीव का ये नीचे देखिए आप, भारत है, श्रीलंका है और उसके नीचे यहाँ मालदीव है। ये मैंने आप लोगों को मैप भी दिखाया है, इसमें आप लोग ध्यान से देख सकते हैं। तो ये मालदीव है और यहाँ से चर्चा हो रही है और इन लोगों ने क्या खोज के बता रहे हैं ये लोग कि जो श्रीलंका देश है उसके बीच में इनको कहीं पे ramsetu दिख गया है जी। ये बड़ा एक गजब की चीज बता दी है इन लोगों ने। तो यहाँ से आप लोग साफ-साफ समझ सकते हैं कि जो किताबें कह रही हैं वो कुछ अलग चीज कह रही हैं और जो मीडिया में आप लोगों को जो परोसा जा रहा है वो दिग्भ्रम परोसा जा रहा है। अब बात जब आएगी कि भाई सही कौन है, क्या जो मीडिया में बातें चल रही हैं वो उनको सही माना जाए या फिर जो किताब में लिखी है उसको सही माना जाए, दोनों में से सही किसको माना जाए, ये तो सबसे बड़ा सवाल है।
जी।
तो चूंकि हम लोग राम हो, सीता हो, हनुमान हो, इन सबको हम लोग Balmiki Ramayan से ही तो जानते हैं ना, Balmiki Ramayan से जानते हैं।
जी।
तो हम उस किताब में जो लिखा है उसी चीज को देख के समझेंगे ना इतिहास को।
बिल्कुल सर।
किताब में जो लिखा है, इतिहास तो है नहीं, खैर मैथोलॉजी है, लेकिन जो भी हम चीज फाइंड आउट करना चाहेंगे वो उसी किताब से, ना कि सोशल मीडिया में कुछ भी कहीं पे मिल जाए। अभी ऑस्ट्रेलिया में एक बहुत बड़ा समुद्र के ऊपर सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज बताया जाता है, नेचुरल ब्रिज है, उसको देख के कोई कह दे कि यही ramsetu है, ऐसे थोड़े होता है।
हुँ।
बहुत सारे रिसर्च हैं, जैसे राजेश कोचर जो हैं, उनके रिसर्च के अनुसार राम और ये जो लक्ष्मण वगैरह लखन है, इन सब की कल्पना जो है अफगानिस्तान में हुई है। तो उनके हिसाब से फिर अफगानिस्तान पहुंचा दीजिए, अयोध्या जो है अफगानिस्तान फिर पहुंच जाएगा।
जी।
तो ये चीज जो है बहुत समझने वाली बात है कि किस तरह से गलत चीज ही हम लोगों को परोस दी गई है और वो चीज है ही नहीं।